देखो बच्चों, डायरेक्ट ए इंडायरेक्ट नरेट्ट नरेशन में जो असर्ट्व सेंटेंज हैं, उनको डायरेक्ट से इंडायरेक्ट में किस तरीकी से बदलते हैं? इस बिंदू के उपर विगत कक्षा में हमने बहुत मिस्तार से चर्चा की थी और उसके बाद में बच्कों आया था interrogative sentence और मैंने बताया था आपको interrogative sentence जो है वो दो प्रकार के होते हैं एक वो होते हैं जो HIV से शुरू होते हैं helping verb से शुरू होते हैं और बच्चों उनका जवाब आपको yes या no में देना पड़ता है इसलिए आप उन्हें कहते हैं yes no questions और ऐसे sentence जो किसी HIV से शुरू होते हैं जब आप उनका direct से indirect बनाते हैं बच्चों तो पहला परिवर्थन आप यह करते हैं कि जो reporting verb है उसको आप आश्कड में बदलते हैं एक interrogative sentence वह होता है जिसके अंत में generally साधरणते question mark आता है और एक interrogative sentence वह होता है जिसमें साहिक क्रियागा प्रियोग करता से या subject से हमेशा पहले किया जगता है अगर sentence हचबी से start हो रहा है तो आपको reporting verb तता reported speech को if या वेदर से जोड़ना चाहिए ऐसा मैंने बताया मैंने भी कहता कि अगर reported speech में already और शब्द आ रहा है तो आपको reporting verb तता reported speech को if से नहीं जोड़ करके केवल वेदर से जोड़ना चाहिए इसके लाओ बच्चों आपको नहीं बताया कि reported speech में अगर सर या मैडम शब्द का प्रियोग हुआ है reported speech में अगर सर या मैडम शब्द का प्रियोग हुआ है तो reporting verb में respectfully शब्द जोड़ कर सर या मैडम शब्द को हटा देना चाहिए इसके आगे आपको यह बताया गया कि Reported Speech का Sentence अगर किसी WH Word से शुरू हो रहा है तो RV तता RS को जोड़ने के लिए किसी भी अन्य Conjunction का प्रियोग नहीं करना चाहिए क्योंकि WH Word Swim Conjunction का काम करता है क्योंकि WH Word Swim Conjunction का काम करता है तो इस तरीके कि नियम बच्चों मैंने आपको बताये थे जैसे मैंने का कि The Doctor Shade to the patient What did you eat for breakfast yesterday क्या का मैंने The Doctor Shade to the patient डक्टर ने वरिश से का What did you eat for breakfast yesterday कल तुमने breakfast में क्या खाया कल तुमने लाश्टे में क्या खाया जब बच्चों आपको इसका indirect मनाना होगा तो सबसे पहले आप कहेंगे The Doctor Shade to को आपको आश्खड में विदलना होगा The Doctor Shade to the patient और conjunction के रूट में आपको बाहर से That नहीं लगाना मैंने एक चीज़ यह भी बताये थी कि Double Conjunction का प्रियोग कभी नहीं होता अगर किसी sentence में If यह वेदर आ रहा है बच्चों तो उसके साथ That नहीं आना चाहिए और अगर किसी sentence में किसी WH word का प्रियोग हुआ है तो उसके पहले That का प्रियोग नहीं होना चाहिए तो आपको sentence बन गया कि The Doctor asked the patient What What did you eat तो बच्चों जब इदर जाएगा तो head में बदल जाएगा तो What he had eaten Head जो है Did का प्रियोग तो subject से पहले हो रहा है लेकिन आप क्या करेंगे दूसरी बात यह भी है कि सभी प्रकार के वाच्चों को साधरन वाच्चों में बदल दिया जाता है इसका मतलब यह हुआ कि सायक किरिया जिसका प्रियोग सब्ज़क्ट पहले हो रहा है इंडाइरेक्ट स्पीच में उसको बदल तो इसमें आपको सायक किरिया को उठा करके करता यह बाद रखना चाहिए तो What did you eat for breakfast yesterday तो इसका मिलेगा बच्चों What he had eaten for breakfast और yesterday कि जएगे क्या मिलेगा the day before या the previous day इस तरी की बाते मारे बीच में हुए थी अब बच्चों आगे वाला जो topic है वह अपना imperative sentence देखें आप imperative sentence यह बच्चों कौन से sentence होते हैं imperative sentence होते हैं जिनको आप Hindi में कह सकते हैं आज्यार थक बाक्य सबसे बड़ी खास बात यह होती है कि यह हमेशा वर्भ की first form से शुरू होते हैं किसे शुरू होते हैं और बच्चों, ऐसे वाक्यों में क्या नहीं होता ऐसे वाक्यों में subject नहीं होता कई बार बच्चों जो वर्भ की first form है उसके पहले please या Please या kindly शब्द का प्रियोग दी देखा जा सकता है कई बार वर्ब की first form के पहले बच्चों don't या never शब्द का प्रियोग भी देखा जा सकता है कैसे बदलेंगे आप इसे बच्चों को direct से indirect में देखो एक sentence अपनी बात के लिए करता हूँ लिखना आप Sonia said to Sonu Sonia said to Sonu Go away दूर चले जाओ sentence होतारो Sonia said to Sonu Sonia ने Sonu शें कहा Go away दूर चले जाओ आपने बच्चों इसमें देखा कि Sonia said to Sonu ये बच्चों ये वाला पार्ट तो inverted कोमाज के बाहर है तो आप समझ दे होंगे कि ये तो reporting वाला पार्ट है और inverted कोमाज के अंदर आ रहा Go away Go away बच्चों एक वर्ब है और वैसे तो आप इसको पूरा sentence ही समझें क्योंकि इसमें subject जो बच्चों है वो यू है जो understood है You go away वो यह कहना चाहती है You go away और बच्चों आप ने देखा कि ये पार्ट जो है वर्ब की first form शुरू हो रहा है मैंने कहता कि जो imperative sentence होते हैं उनमें जो imperative sentence होते हैं वो generally वर्ब की first form से शुरू होते हैं यो वर्ब की first form से शुरू हो रहा है और ऐसे वाक्यों को बच्चों आप क्या करते हो, मैंने ये भी कहा कि जो imperative sentence होते हैं, वो वर्ब की first form से शुरू होते हैं, और उनमें order request या advice का भाव होता है, उनमें order request या advice का भाव होता है, जब आप ऐसे वाक्यों को direct से indirect में बदलेंगे बच्चों, तो समसे पहले आपको परिवर्तन करना पड़ेगा reporting verb में, क्या परिवर्तन करोगे देखना Sonia, okay, say to के इस्तान पर बच्चों आपको भाव के अनुसार या तो ordered का परियोग करना पड़ेगा, अगर order का भाव है तो, और आपको लगता है कि request का भाव है, request का भाव पकरने के लिए बच्चों ये पड़ेगा please या currently का परियोग हुआ है क्या, अगर please या currently का परियोग हुआ है, तो reporting verb को requested में ही बदलना चाहिए, तो दूसरा क्या हो गया, requested, okay, और अगर आपको लगता है कि reporting verb में तो सलाह का भाव है, advice का भाव है, तो बच्चों आपको करना पड़ेगा, A, D, V, I, S, E, D advice, ठीक है, okay, कई बार बच्चों आपके भाव समझ में नहीं आता है, ऐसी इस्तिती में reporting verb को आश्क्र में बदल देना चाहिए, if the idea is not clear to you, if the concept is not clear to you, अगर आपको बात भी समझ में नहीं आ रही है कि उसमें सलाह का भाव है, कौन सा notion है, उसमें सलाह का भाव है, या उसमे परियोग का भाव है, अगर कौन शर्ट आपको समझ में नहीं आता है, नोशन आपको खिलियर नहीं होता है, तो यह इस इस्तिते में आप reporting वर्प की रूप में आश्क्र का परियोग कर सकते हैं, तो देखना, सोनिया, बच्चों, साब साब लग रहा सोनिया, शेट तो सोन शोनिया, यहां तक समझ में आगिया है? आपने के किया है, आपने भाव के अनुसार, एक पोरटिंग वर्प को शिया, और में बदला है, भाव के अनुसार, इंपय्ट्टिव सेंटेंसेज में बदलाए, तह ना चाहिए नहीं र言 को टु से जोड देना चाहिए आर्वी ततार है, इसको 2 से, डैट से नहीं जोड़ना चाहिए, इस बार 2 से जोड़ना चाहिए, इस बार 2 से बार 2 लगा दिया, 2 ये गो आ गया बच्छों, गो और अवे, और सारे चिन्नटा दो, अप अन्शरबन की तियार है, सुनिया ओडर, सुनू तो गोवे, सुनिया सोन याने सोनू को जाने के लिए आदिशित किया दूसरा सेंटेंज लिखो बच्चों मैंने उससे कहा इंगलिश में कहेंगे I share to her मैंने उससे कहा किर्पया दरवाजा बंद कर दो प्लीज क्लोस दर डॉर तो देखा सेंटेंज क्या है I said to her please close the door I said to her please close the door मैंने उससे कहा क्रपया दरवाजा बंद कर दो I said to her please close the door मैंने उससे कहा क्रपया दरवाजा बंद कर दो तो आपने मुझसे पुछा किया आपने उनको क्या कहा तब यही तो कहूंगा मैंने उनसे निवेदिन किया मैंने उनसे दर्वाजा बंद करने के लिए निवेदन किया मैंने उनसे दर्वाजा बंद करने के लिए निवेदन किया तब बच्चों आप क्या करेंगे देखो सबसे पहले प्लीज आ रहा है तो आपको reporting वर्ब को बाउ कि नुसार किशिमें बदलना चाहिए आई रिक्वेस्टेड आई रिक्वेस्टेड गया घर इसको अटाओ तू से जोड़ो तू क्लूस दे डोर सारे चिन हटातो आई रिक्वेस्टेड हर तो क्लोस दे डोर मैंने उनसे दर्वाजा बंद करने के लिए निवेदन किया उतारो बच्चों आईगे देखना शी शीएड तो हर सर्वेंट शीएड तो हर सर्वेंट वा अपने नवकरशे बोली ब्रिंग ए ग्लास अफ वाटर फोर मी ब्रिंग ए ग्लास अफ वाटर फोर मी समझे सेंटेस किया देखो शीएड तो हर सर्वेंट शीएड तो हर सर्वेंट वा अपने नवकरशे बोली ब्रिंग ए ग्लास अफ वाटर फोर मी मेरे लिए ग्लास पानी लाओ ब्रिंग ए ग्लास अफ वाटर फोर मी मेरे लिए ग्लास पानी लेकर आओ, तो बच्चों इसका क्या बढ़ेगा, उसने अपने रोकर को एक बिलास पानी लाने का आदिश दिया, उसने अपने रोकर को एक बिलास पानी लाने के लिए आदिशित किया, कैसे बनाएंगे आप, यह अंसर चलो हो गया देगो, she ordered, she ordered her servant, she ordered her servant, okay, she ordered her servant, आर भी ततार इसको two से जोडो, to, बाची आ जाएगा, bring a glass of water for me, मी, मी बच्चो फस्ट परसंगा प्रोनाउन है ना, यह सब्जक्ट के नुसर बजलेगा, सब्जक्ट पौन है, she, लेकिन आपको पता है कि यह फोर के बाद मी, यहनी objective form में आ रहा, तो शी का object क्या होगा, हर, तो यहाँ आपको हर का प्रियोक करना पड़ेगा, सारे चिन उसने अपने नोकर को, उसने अपने इनोकर को अपने लिए एक ग्लास पानी लाने का आदेश दिया, रेक्विष्ट बाला बदा दिया, आपको ओडर बदा दिया है, ठीक है बच्चो एक ऐडवाइस वाला ही बताता हूँ, ऑ्समाना ना खाषागा सन मारेश और Son A Side अच्टिया सका की इस दवा का नीएमें तूप से शेवन करो English ने पॉद्धिक है इस इस Dartmouth had to accept the doctor said to the patient Take this medicine regularly थेका आथ, sentence क्या है The doctor said to the The doctor said to the patient डॉक्टर ने मरीश से कहा, टेक दिसे मेडीशिल, डॉक्टर ने मरीश से कहा, इस दवा का नियमी तरूप से क्या करना, इस दवा का नियमी तरूप से शेवन करना, डॉक्टर में मरीश ने कहा कि इस दवा का नियमी तरूप से शेवान करना, इंडायरेक्ट बनाना बच्छों, तो आप देख रहे हैं, डॉक्टर जब भी आपको कोई बात कहता है, तो दो तीन बातें आप समझें, अगर डॉक्टर सब्द का प्रियोग हुआ है, बच्छों क्या तो मस्ट का प्रियोग करना चाहिए, और अगर नेगेटिव है तो मस्ट नॉट का प्रियोग करना चाहिए, उधर ने दिया ता मैंने, you are a patient of TB, you must not smoke, यह सही है, और you should not smoke, यह गलत है, डॉक्टर के दवारा नेगेटिव एडवाइस देने पर एक प्रोहिबिशन का भ दे डॉक्टर, शेर टू को बच्चों अडवाइस विम बदलू, दे डॉक्टर एडवाइजड दे पिशेंट, दे डोक्टर एडवाइस दे पिशेंट, आर भी ततार असको किसे जोड़ोगे, तू शेया, यह आगया, टू, टेक, देट, दिसको देट भीम बदलोगे, औ medicine regularly देखो बच्चों हिंदी में सलना बात हो क्या है डॉक्टर ने मरीज को कहा इस दवा का नियमित्रूप से शेवन करना दे डॉक्टर अड़्वाइज देपेशन तो टेक बैट medicine regularly यानि डॉक्टर ने मरीज को उस दवा को नियमित्रूप उप्षेशेवन करने की सलाह दी उतर वचो my father said to me sentence my father said to me never tell a lie मेरे पिताजीने मुष्चे का कि कभी जूट मत बोला करो my father said to me never tell a lie मेरे पिताजीने मुष्चे का कि कभी जूट मत बोला करो तो देखो बच्चो इसमें ट्याएज की never का प्रियोग हो गया है ना तो आप जा किरोगे my father इसमें advised'ー का बाऊ है तो टू टेल तो होगा लेकिन यहां पर क्या करें जाए आप टू यहां आएगा और नेवर पहले आएगा नेवर टू टू टेल ए लाई समझ गया अगर रिपोर्टेड स्पीच बच्चों नेवर से शुरू हो रहा है तो आपको टू के पहले नेवर का भी प्रियोग करना च बच्चों कर डूंट आ रहा है तो आपको नोट टू से जोड़ना चाहिए डूंट का उधारण भी दे दिता हूं आपको देखो शी सेड डूंट मेक डूंट मेक ए नोईज शी शेड डूंट मेक ए नोईज उसने कहा शौर मत बचाओ अब बचों आपको पता किसम में अपने को भाव समझ में नहीं आ रहा आप मुजेए खे लिए या रिक्वेस्ट में बदे लिए इसको बदले या इड्वाई एड़วाईस में बदले तो इसको बसल दिया बच्चों मैंने सी आसकुझझ अधि कुछावातु कुछाने केलिए नौज अर्थो कासरे लॉट पूछना में है था इसक का मिन पूछना नहीं है परांतु बच्चों सब्सकूरय करिया है इस तरी कि बच्छों सब्सक्राइल को अपने अंदर नहीं तरकती है है dep judges at a बनाते हम जो इंटेरोगेट्व सेंटेंज हैं, जो इंपेरेट्व सेंटेंज हैं, उस पर हमें बात की है, और बाकी बात हमारी जारी रहेगी बच्छों, पर उन्तूर्श पहले हम लेंगे दो मिनट का ब्रेक, ओची. झाल प्रोडिट्ट टाल उन्ड में करो आरा का बात का यहां जयाँ ऑर प्राना यह करना वेंगे पता हमारी जो मिन आरेका झाल सेंट थार प्क्टन गजन हैं, घर जास हमें हमें वितित थािए गgeord रहां बात आरेक जारा मिन्मा के पहलेब तकुर्शों, तक पर दोण के जो झाल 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 झाल